विद्वान व्यक्तिमत्व बनाने वाला हंस योग। नमस्कार, मैं astroguruma dr jyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम ज्योतिष एक एक विषय का शास्त्रोक्त पद्धति से अध्ययन कर रहे हैं। हर विषय को विस्तार से समझाने का मेरा प्रयास है। उस अनुसार आज हम विद्वान व्यक्तित्व बनाने वाला हंस योग इस विषय पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। यह सब जानकारी शास्त्रीय होने के कारण एक बार सुनने पर यदि ना समझ आए तो पुनश्च सुने ताकि आपका अध्ययन परिपूर्ण हो। विषय को लेकर यदि कोई प्रश्न हो तो उन्हें कमेंट बॉक्स में लिखें। साथ ही आप व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। स्मरण रहे, केवल व्हाट्सएप मैसेज करें, कॉल कतई न करें। मैं आपके सभी प्रश्नों के उत्तर देने का अवश्य प्रयास करूंगी। साथ ही यदि यह जानकारी पसंद आए तो शेयर करना ना भूलें ताकि यह ज्ञान दूसरों तक पहुंच पाए। अब हम हंस योग के उदाहरण देखने वाले हैं, जिसमें हम ऐसी कुंडलियों का अध्ययन करेंगे जिनमें यह दुर्लोभ दुर्लभ योग निर्माण हुआ है। जातक की कुंडली में हंस योग गुरु ग्रह से निर्माण होता है। गुरु प्राकृतिक शुभ ग्रह है। वह अपनी स्वराशि धनु, मीन या उच्च राशि कर्क में हो, साथ ही केंद्र स्थान अर्थात प्रथम, चतुर्थ, सप्तम और दशम स्थान में हो तो हंस योग निर्माण होता है। इस योग का मुख्य प्रभाव है कि गुरु ग्रह के सभी गुणधर्म जातक में देखने को मिलते हैं। गुरु का अर्थ ज्ञान होता है, जिस कारण गुरु के प्रभाव से जातक ज्ञानी बनता है। ऐसे गुरु से कुंडली में यदि हंस योग का निर्माण हो तो ऐसा जातक केवल ज्ञानी नहीं बल्कि महाज्ञानी बनता है। जिस प्रकार हंस योग एक अति दुर्लभ योग है, उसी प्रकार महाज्ञानी लोग भी अद्वितीय होते हैं। हम ज्योतिष की दृष्टिकोण से ऐसे आदर्श कुंडलियों का अध्ययन करेंगे जिसमें हंस योग है और उनके प्रभाव से उन व्यक्तित्वों की महाज्ञानी के रूप में विशेष पहचान है। वह पहचान आगे कई वर्षों तक चलने वाली है। हंस योग की प्रथम आदर्श कुंडली लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी की है। उन्होंने अपने प्रखर व्यक्तित्व एवं विचारों से अंग्रेजों के खिलाफ स्वतंत्रता की बड़ी लड़ाई लड़ी थी। लोकमान्य तिलक जी का जन्म 23 जुलाई 1856 में महाराष्ट्र में रत्नागिरी जिले की चिखलदरा गांव में हुआ। उनके पिताजी गंगाधर पंत मराठी पाठशाला में शिक्षक थे। लोकमान्य जी ने एलएलबी की पदवी प्राप्त की थी, अर्थात वे गुरु के शुभ प्रभाव से बचपन से ही अध्ययन में अच्छे थे। साथ ही वे अपनी शरीर संपदा के प्रति अत्यंत जागरूक रहते थे। उन्होंने लगातार व्यायाम कर अपना शरीर सुदृढ़ बनाया था। आगे वे कुछ ऐसे लोगों के संपर्क में आए जिन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा लिया था और अपना जीवन देश के लिए अर्पण किया था, जिसमें उन्होंने गोपाल गणेश आगर जी के साथ विशेष कार्य किया। दोनों ने मिलकर केसरी और मराठा ऐसे दो वृत्तपत्र शुरू शुरू किए थे। अंग्रेज़ों के अत्याचार का प्रतिकार करना यह उनका मुख्य उद्देश्य था। अपने लेखनी के बल पर लोकमान्य तिलक जी ने महान कार्य कर दिखाया। लोग उनके वृत्तपत्र का बेसब्री से इंतजार करते थे। उन्होंने लिखे अग्रलेखों को गली के चौराहों में सामूहिक वाचन हुआ करता था। उन्होंने अंग्रेज सरकार के विरुद्ध कई अग्रलेख बहुत चर्चित थे, जिनमें सरकार का माथा जगह पर है क्या, अर्थात सरकारचं डोकं ठिकाण्यावर आहे काय, यह अग्रलेख बहुत चर्चित हुआ था। लेखन कार्य में जन प्रबोधन करना यह उनका मुख्य उद्देश्य था। लोगों को इकट्ठा करने के लिए उन्होंने गणेशोत्सव एवं शिव जयंती इन दो उत्सवों की शुरुआत की। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूँगा, ऐसी सिंह गर्जना कर अपनी उस भूमिका को वे लोगों तक पहुंचाने में सफल हुए थे।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
उन्हें अपने राष्ट्र और अपने धर्म के प्रति बड़ा गौरव था। वेद, उपनिषद, तत्वज्ञान, धर्मशास्त्र का उन्होंने तलस्पर्शी अध्ययन किया था। अंग्रेजों के विरुद्ध की लड़ाई में उन्हें लोगों का साथ मिला था, इसीलिए अंग्रेजों ने उन्हें कारागृह में डाला। उसके बाद वे अपने निश्चय पर दृढ़ रहे। मंडाले के कारागृहों में उन्होंने गीता रहस्य नामक ग्रंथ लिखा। यह उनके जीवन की एक और महत्वपूर्ण घटना थी, अर्थात इतना बड़ा कार्य कर उसमें हमेशा व्यस्त रहकर उसका ग्रंथ लेखन शुरू था। उनका भी लोगों पर बड़ा प्रभाव था, इसीलिए उन्हें भारतीय असंतोष के जनक भी कहा जाता है। लोकमान्य तिलक जी यह सब कर सके क्योंकि उनके कुंडली में शुभ गुरु और उससे निर्मित हंस योग का निर्माण हुआ था।
अब हम ज्योतिष के दृष्टिकोण से लोकमान्य तिलक जी के कुंडली का विश्लेषण करेंगे। चंद्र और गुरु का गठबंधन मीन राशि में हुआ है, अर्थात चंद्रमा कुंडली में हंस योग बना है। महत्वपूर्ण बात है कि लग्नेश और भाग्येश का गठबंधन एक ही समय पर हंस योग और गजकेसरी योग की निर्मित हुई है। उसी समय पर शनि और बुध ग्रह का गठबंधन व्यय स्थान में हुआ है, जहाँ से हम बंधन योग देखते हैं। व्यय स्थान में बंधन योग का निर्माण हुआ है, लेकिन बुध स्वराशि का होने के कारण बंधन योग में यानी कारागृह में भी लेखन कार्य अच्छा हुआ है। जीवन में गुरु की कृपा अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, उससे मनुष्य का पूरा जीवन बदल सकता है। ऐसे गुरु महाराज जब किसी कुंडली में राजयोग लेकर आते हैं तो जातक का व्यक्तिमत्व अद्वितीय बनता है। इस कुंडली के और भी कई पहलू हैं, लेकिन आज हम हंस योग की पढ़ाई कर रहे हैं और इसीलिए आज सिर्फ हंस योग का विश्लेषण किया है।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
हंस योग की एक ऐसी ही कुंडली डॉक्टर श्रीकांत जिचकर की भी है। वे अत्यंत महाज्ञानी व्यक्तित्व थे, इतने कि उनका नाम भारत के सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति के रूप में Limca book of world record में दर्ज है। डॉक्टर श्रीकांत जिचकर जी का जन्म 14 सितंबर उन्नीस सौ चौवन को नागपुर जिले के कटोल में हुआ। वे अलौकिक बुद्धिमत्ता के स्वामी थे। उन्होंने कुल मिलाकर 20 डिग्रियां प्राप्त की। उसमें से बहुतांश सभी परीक्षाओं में वे प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए थे। बड़ी बात है कि उन्होंने 28 सुवर्ण पदक प्राप्त किए थे। एक वर्ष में दो बार इस प्रकार उन्होंने 42 विश्वविद्यालयों की परीक्षा दी थी। एमबीबीएस की उपाधि प्राप्त कर वे डॉक्टर बने थे। एलएलएम की पदवी प्राप्त कर वे विधिज्ञ बने थे। एमबीए की पदवी प्राप्त कर उन्होंने व्यावसायिक व्यवस्थापन का ज्ञान प्राप्त किया। पत्रकारिता भी उन्होंने अध्ययन किया था। इसके साथ उन्होंने अन्य 10 विषयों पर मास्टरी पदवी प्राप्त की थी। मराठी, हिंदी, अंग्रेजी के साथ संस्कृत का भी उनका अध्ययन था।
अपनी बुद्धि के बल पर वे प्रथम प्रयास में ही आईपीएस की परीक्षा उत्तीर्ण हुए थे। उसके बाद वे आईएएस की परीक्षा भी उत्तीर्ण हुए, लेकिन अधिक काल तक नौकरी ना करते हुए उन्होंने राजनीति में प्रवेश किया और वहाँ सफल हुए। उम्र के 25वें वर्ष में अर्थात देश के सबसे युवा विधायक होने का सम्मान भी उन्हें प्राप्त है। आगे अपनी बुद्धि एवं कर्तृत्व के बल पर वे मंत्री भी बने थे। इतनी कम उम्र में लगभग चौदह महत्वपूर्ण विभागों का काम वे संभालते थे। डॉक्टर श्रीकांत जिचकर जी को पढ़ाई में अत्यंत रुचि थी। उनके पास अपना बड़ा ग्रंथालय था। गीता, उपनिषद, वेद, पुराण जैसे कई ग्रंथों का उन्होंने गहराई से अध्ययन किया था। ऐसे अलौकिक प्रतिभा से संपन्न व्यक्ति को लंबी उम्र का वरदान नहीं मिला। उम्र के केवल उनपचास वर्ष में ही एक दुर्घटना में उनकी मौत हुई, लेकिन जीवन में जो उन्होंने प्राप्त किया वह कुंडली के शुभ गुरु और हंस योग के प्रभाव से किया, ऐसा हम कह सकते हैं। अब हम ज्योतिष के दृष्टिकोण से श्रीकांत जी जिचकर के कुंडली का अध्ययन करेंगे। कर्क लग्न की यह कुंडली है। कर्क लग्न स्थान में गुरु अर्थात कर्क राशि का अपनी उच्च राशि में स्थित है। साथ ही हंस योग बनाने वाला गुरु नवमांश कुंडली में वर्गोत्तम है, यानी कि नवमांश कुंडली में भी गुरु कर्क राशि में ही है। साथ ही बुध ग्रह कन्या राशि अर्थात अपनी मूल त्रिकोण राशि में, शनि तुला राशि में अर्थात उच्च राशि में, शुक्र स्व राशि में, रवि ग्रह स्व स्व राशि में स्थित है। संक्षेप में यह अत्यंत बलवान कुंडली है, क्योंकि इस कुंडली में दो ग्रह उच्च राशि में, एक ग्रह मूल त्रिकोण राशि में और दो ग्रह स्वराशि में, कुल पांच ग्रह अत्यंत बलवान है। लेकिन उनके सफलता का, जिचकर जी के सफलता का पूरा श्रेय हंस योग को दिया जाएगा। <clears throat> यहाँ गुरु और चंद्र इनमें नवपंचम योग का हो रहा है। गुरु और बुध एक दूसरे से लाभ योग कर रहे हैं। रवि शुक्र लाभ योग, रवि शनि लाभ योग, यानी पत्रिका में नवपंचम योग और लाभ योग जितने ज़्यादा बलवान है उतना व्यक्ति संपन्न होता है।
इस विषय को समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है ऐसा मुझे लगता है, इसलिए आज हम यही रुकते हैं। मैं आपको पुनश्च बताना चाहूँगी, यह पूरी जानकारी शास्त्रीय होने के कारण हो सकता है एक बार सुनने से समझ ना आए, इसीलिए उसे पुनश्च अवश्य सुने, पूर्ण रूप से समझ ले ताकि आपका ज्योतिष ज्ञान परिपूर्ण हो सके। हम ज्योतिष की जानकारी लेकर अगले भाग में पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।